दी फोर यूंदे खरे तमाम दूस्तों को दी फोर फिनले करा मसकार चर्चा करेंगे दिन बड़ की बड़ी कवरों पर अमरिसर के सांसद गुर्जी सिंग ओजला ने पंजाब के डारेक्टर जनरल अफ पुलेस विरेश कुमार भावरा को पत्र लिख कर उनका ध्यान परदेश में बढ़ रहे नशे के कारोबार और हो रहे अवैद तोर पर दला सक्टा की कारोबार की तरफ दिलाआ है उनने कहा कि ये दोनों चीजें समाज को खोकला कर रहे हैं इसलिए आंखे खोलिए और एक्शन प्लान बनाईए ताकि नशे के कारोबारियों पर लगाम लगाई जा सके रूलिंग पार्टी के कांग्रस के सांसद गुर्जी सिंग ओजला इस तरह डीजीपी को पत्र लिख से संकेत हैं कि पंजाब में ड्रग्स खुले आम बिक रहा है गुजी सिंग ओजला ने डीजीपी को लिखे के पत्र में ये कहा है कि पंजाब राजे के लोग जो कभी अपनी वीरता के लिए जाने जाते थे अब उन्हें अंतरराश्ट्रिये मंचों पर नशेरी कहा जाता ह उन्हें ये भी कहां कि मादक पदार्थ की तसकिरी की जांच में कई वरिष्ट अधिकारियों और राजनेताओं के नाम कई मौकों पर सामने आये हैं लेकिन वे कारवाई के बजाए एक सील बंद लिफा हुमें पड़े रहते हैं दूब ने जना दी आर्थे का आथ बड़ी मड़ी होना दे बच्चे बड़ी तुरी तरह एदे जन्हों बाड़ गोरे ने उस वास्ते मैंनों एक बेंती किती है कि तो अन्नु अक्षाम बंद किते हैं गजारा नहीं होना तो अन्नु एदेली कोई ना को एक्शन प्लैन ब कराम पाती और परचावी ड़ाटे लागार देगो बात जन्दा मैंच होना है जड़ा अमरसानु स्प्लाइज ले चेन है ओक रोनी टूट दी ना कोड़ों कि जो तो मैंनों फोन करो मैं हर कमिशिनर नूँ मेशाइं बेंती किती है कि साड़े ट्रग दी बहुत बड़ी प पोच्छी देजे तो ए मैंनों क्या कि ए सारी ये इताड़ा तंतर फेड़ है फिरे नूँ खतम करो इनानु सिस्पेंड इनानु कराज बड़ाओ ये नंवकरी चिकाते पैसे ले रहे हैं लोग सारी ये तो अनूँ टैलिजिंस तो अडिये नहीं पता कर रही है अमरसार च चिता जां सोरी synthetic drug जड़ा चिता भी कहां देयों पर वैसे synthetic drug और कौन लेके आ रहे है तो इदे नाल अज उनानों क्या कि आपने आपनू जड़ी आपनू जड़ी आपनू ड्यां डे आ रहे हैं इंटरनेश्णल डरउन ड्रब्राइम नाया जा रहा है सारी बढ़्ड़ न पावे साड़ी आवे साड़ी सरकार नो भी दास्तरीक ने कर चिता कर रहा जोगा वी इन देता अनुकार में करनी होगी अमर सार नो ड्राग फ्री और जड़ा खास का दड़ा सटा फ्री यह बनाना चो मतलब मैं पूरी ताकत लाओंगा और अनमे थे समय वास्ते तर ने जड सब्सक्राइब कोशिच कीती अफसर बहुत अच्छे ने पंजाब पुरस्ति कोई मंचा दे बड़े बड़े वदी अफसर ने चंगे अफसर ने और वो कामक कर सकते है तेड़े काड़ियां पर डणे चाहे साठे जो उन जाए कोई होए तो अनुकार वाई कर नी पोगी क्योंकि मेशाए तो उसी टाल दे जे गालकार न तो कोई नी जी बेने या जी कार दे ने यहां यह दा नी होना सानु मी समझ लाग जयां दे जिरी पाचाई तो यह फोन संदे जड़ी पाया है तो ही सानु कहीं देजे उसानु सारा समझ हुंता पर मैं उतनुता की चोपसा क्योंकि चनी जी ने एक वड़ा काम जड़ा उन्नुं फड़के की ता बिक्रम जीठ जड़े एस बिरती दे लोगाना वी अफसर समझ लेंड वो सजन्द दायान नूँ जादे फढ़के उन्हों अंदर दे दियो चाहिए को प्लिटी कला है चाहिए को अफसर है ता यार है व्योंकि आफ्टराल कोई ना कोई दे हैगा ना जड़ा तनू रोगता है वो किड़ा क पर ड़ड़ा सब्दान तो उत्य हो गया जिननों तो यहाथ नहीं पासागे ते जहां फिर अपने पोस्ट आइडिया के दिहोर करा ले हो नहीं ते इत्थे दिल आंके जड़ी यह जिनने भी लगड़ा है थी अफसर हमसार चे वह सोचके लगे कि इत्थे उन्हों एचीज के के लोगों से दूरी बनाई रखी सिदु ने कई बार दूसरे नेताओं के लिए तलक शब्दों का भी प्रयोग किया जिसके प्रती लोगों में उनके खिलाफ नराज की बड़ी उन्हें यह भी कहा कि नवजोर सिंग सिदु का तरीका भी जो बोलते हैं वह लोगों को प सिदु के प्रती नराज की बड़ी उन्हें यह भी कहा कि नवजोर सिंग सिदु की वजय से ही कई कॉंगरिसी पार्टी छोड़ कर जा रहे हैं ड्रग केस में फसे दिगज अकाली नेता बिकल्ब सिव जीठिया को सुप्रीम कोर्ट से मिली रहात आज खतम हो रही है उन्हे महाली की ट्राइल कोड के आगे सिरंडर करना होगा इसके बाद रैगूलर जमानत के लिए याची का दायर कर सकते हैं मिजीठिया के खिलाब महाली की क्राइम ब्रांच में इंटरनेशनल ड्रग तसकरों के साथ साथ गांद का अरोब है इस मामले में जमानत ना मिलने पर ताकि वे विधान सबाचुनाव लड़ सकें और परचार कर सकें चंडिगर में आये बिजली संकट को लेकर कॉंगर्सी सांसर मिनीश तिवारी ने केंद्रिये ग्राह मंत्री अमित शासे इसमें दखल देने की अपील की है तिवारी ने कहा कि चंडिगर में पिछले 36 घंट कर तुरंत हाला ठीक करवाएं पंजाबे विधान सबाचुनाव हुए तीन दिन बीद गये हैं लेकिन तमाम पाटियों की तलखी अभी साफ दिखाई दे रही हैं आम आदमी पाटी के निता और मुख्यमंत्री के उम्मीदवार भगवण सिंग मान ने अपने विरोधियों को लेकर कहा पंजाब में सबी दल मिलकर आम आदमी पार्टी को सत्ता में आने से रोकना चाहते हैं शुरूमनिय अकाली दल और भाजपा की और से नतीजे आने के बाद दोबारा गठ बंदन के संकेद दिये गए हैं इस पर भी भगवणत्मान ने कहा कि सत्ता के लिए सभी विरोधी दलों की भूक उनको साथ रख रही है मानने दावा किया इन राजनितिक दलों को अपने मनसूबों में काम्याबी नहीं मिलने वाली है भगवंत्मान ने शुरूमनी काली दल और भारती जंता पार्टी पर लोगों को बेवकूफ बनाने का अरोप लगाया और कहा इन लोगों ने पन्जाब के लोगों को बेवकूफ बनाया और लोगों के साथ धोखा गिया उत्तरप्रदेश में हो रहे चुनाओं को लेकर पर्धान मंत्री निरंदर मोदी ने एक बार पर कॉंगर्स पर हमला बोला और कहा परिवार्वादी दलों ने गरीबों का राश है तो सरकार कैसे गरीबों के लिए काम करती है हमारी सरकार पिछले दो साल से यूपी के 15 करोड लोगों को मुप्त राशन दे रही है जिस राशन की उसने कभी कल्पना भी नहीं की थी उसका दाना दाना आज उस गरीब तक पहुँच रहा है सरकारी राशन की दुकानों का पहले क्या हाल रहा है ये आप मुझसे भी जादा जानते है और कोरोणा के समय सब कुछ ठीक कैसे चल रहा है हर गरीब को राशन कैसे मिल रहा है ये भी जानना बहुत जरूरी है साथियों इसके लिए आपको पुराने दिनों को उनकी सरकार के समय यहां क्या हाल थे उसको जरा मैं याद कराना चाहता हूं पहले की सरकारों में राशन की दुकानों से गरीब के लिए भेजा गया अनाज राशन माफिया के पहास पहुंच जाता था दुकान के सामने कब राशन बाटने की तारिक लिखी गई कब राशन खत्म हो गया एक गरीब को पता ही नहीं चलता था गोर परिवारवादियों के दलाल गरीब का राशन उसे भी लूट लेते थे यहां तक की उनके मंत्री उनके सावसत उनके विधायाद ये सारे परिवारवादी तोलिया ये गरीबों का राशन लूटन में शामिल रहते थे भाजपा सरकार ने गोर परिवारवादियों के इन सारे खेलों का भी दे एंड कर दिया है केंद्री मंत्री वह भाजपा के उत्तर परदेश शुनाव के सापरभारी अमराग ठाकर ने कहा अखिलेश तेरे चार यार गुंडा अपरादी माफिया और फ्रश्टा चार इनकी सरकार में इनकी पार्टी के ही लोगर है गुंडे हो अपरादी हो आतंकी हो या चरा पेजने वाले माफिया हो निर्दोश रुखों की जानको लेने का काम किया है लेकिन अखिलेश यादब फिर चुक यह रंगेश अखिलेश का खेल यह देश के सामने इक पह पर पिर आयाए आतंग की अखिलेश का औरेक्शन सामने आया जेल और बेर और अखिलेश का सामने आया दहित लड़की बेटी का अभर्ण और अखिलेशी पार्टी के नेता का खेल भी सामने नदर आया तो मैं तो यही कहूँगा अखिलेश तेरे चाह यार अखिलेश तेरे चाह यार गुंडा अपरादी माफिया और भश्टाचार अखिलेश तेरे चाह यार गुंडा अपरादी माफिया और भश्टाचार उत्रप्रदेश में चल रहे चौथे चरगे चुनावों के बीच महाराश्टर के राजनीति खलके से एक बड़ी ख़बर सामने आई है राज्य स्रकार में अलब संख्यक कल्यान मंत्री और राश्टरवादी कॉंग्रिसी नेता के परवक्ता नवाब बली को इडी ने गिर्फतार कर लिया है सुत्रों के बड़ाविक उन्हें अंडर वर्ड से रिष्टों के आरोप में पूस्ताश के बाद गिर्फतार किया गया है उनका नाम अंडर वर्ड डान दाउद इबराहिम के भाई इकबाल कास करने लिया था इडी की टीम बुदवार सुबब करीब करीब आठ बजे पूस्ताश के लिए उन्हें मुंबई स्तित लेकर दफ्तर में पहुंची रूस के राष्टपती वलादीमीर पुतिन का कहना है कि रूस अभी भी युकरेन के मसले पर पस्चिम देशों के साथ राजनिक समधान तलाशने के लिए तैयार है लेकिन इस समधान में रूस का हित और उसके नागिरिकों की सुरक्षा को किसी कीमत पर नजर अंदाज नहीं किया जा सकता है पुतन ने कहा वे शुरू से लेकर अभी तक एक इमानदार बारता के लिए तैयार है उन्होंने रूस के सेन्यबलों की ये तैयारी की तरीफ की और कहा कि उन्हें पूरा भुरोसा है कि वैद देशित के लिए सदा तैयार खड़े रहेंगे बॉलिवड अदाकरा कंगना रारनोत को बठिंडा कोट ने मान हादन का नोटिस जारी किया है नोटिस के मताबे कंगना को 19 अपरैल को अदालत में पेश होना पड़ेगा आपको बता दें कि कंगना रानोत ने एक बुजर्ग महला को 100 रुपए में धरना देने वाली बताया था उसी बुजर्ग महला ने कंगना के खिलाफ कोट में मान हाने की शिकायद दर्ज करवा दी थी उत्रपरदेश में चुनाव हो रहे हैं और नेता जीत हासिल करने के लिए हर प्रयास कर रहे हैं भले ही इसके लिए उन्हें जनता से बीच दर्बार माफी क्यों न मांगनी पड़े भरी सभा में शर्मिंदा होना पड़े इसके लिए भी नेता तैयार हैं ऐसा ही मामला उत्रपरदेश के सोन भदर से सामने आया है रबर्ट गन से सीट से भाजपा के मुझगूदा विथायक और प्रत्याशी भुपेश चौबेश चुनावी जनसभा के दौरान अचानक कुर्सी पर खड़े हो गए और अपने कान पकड़ कर उठक बैठक करने लगे उन्होंने जनता से गलती भी मानी आज के लिए विस इतना ही किल आपके स्मक्ष फिर हाजिर होंगे तब तक के लिए नमस्कार झाल